Welcome to our channel GYAN LO। आज हम बात करेंगे Physical Properties Of Metals के बारे में। देखिए, बात करते हैं Metals की, तो सबसे पहले हम ये देखेंगे इसकी फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ की, जो Metals हैं वो क्या होते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी। सबसे पहले हैं कि जो Metals होते हैं वो सॉलिड होते हैं, जैसे कि आप जानते ही हैं, जैसे आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, तो ये क्या है, silver, gold, zinc, sodium, lead, ये सारे सॉलिड होते हैं, यानी कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ये सब सॉलिड होते हैं। जबकि हम जानते हैं कि जो सारे Metals होते हैं वो सॉलिड होते हैं। Metals क्या होते हैं, सॉलिड है। लेकिन एक ऐसा मेटल है जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है। वो कौन सा मेटल होता है? वो होता है हमारे पास मरकरी। मरकरी एक ऐसा मेटल है जो कि लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है रूम टेम्परेचर पे। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है कि Metals क्या होते हैं। फर्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है कि सॉलिड होते हैं, एक्सेप्ट मरकरी। मरकरी जो होता है एक लिक्विड होता है लेकिन मेटल है। इसकी जो नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी है सेकंड नंबर पे, वो है कि जो मेटल होते हैं इसके अंदर ये क्या होते हैं, लस्ट्रस होते हैं और इनको हम पॉलिश कर सकते हैं, यानी कि इसको हम पॉलिश्ड कर सकते हैं। मीन्स टू से लस्टर का मतलब होता है, लस्टर का मतलब होता है शाइन, यानी जो मेटल होते हैं उनमें अपनी एक शाइन होती है, उन्हें हम पॉलिश कर सकते हैं। जब उन्हें हम पॉलिश करते हैं ये शाइन अपीयरेंस देते हैं, शाइन करते हैं। और ये जो शाइन होती है मेटल की, इसे मेटेलिक लस्टर कहा जाता है, मेटेलिक लस्टर। अब हम कुछ अगर, अ, पीसीज लें, कुछ सैंपल्स लें, आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, अ, इनके सरफेस को जब रब करते हैं, एक इनको जब किसी भी मेटल को सैंड पेपर की हेल्प से रब करते हैं, सैंड पेपर की हेल्प से इन्हें रब करते हैं, तो ये करते हैं कि इसमें एक शाइन प्रोड्यूस होती है। तो हम ऑब्ज़र्व करते हैं कि उनका जो सरफेस है, उनका जो सरफेस होगा वो शाइन करेगा। तो क्या होते हैं ये, क्या होते हैं जो सारे Metals होते हैं वो सैंड पेपर से अगर उन्हें रब करते हैं तो ये क्या करते हैं, इनका सरफेस शाइन करता है। एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, अगर हम एल्यूमिनियम की बात करें, एल्यूमिनियम और इसके अलावा दूसरा जो मेटल है मैग्नीशियम, इनकी जो शाइन होती है ये वाइट कलर की होती है। अब जो गोल्ड की यानी एजी, गोल्ड की शाइन देखें तो वो येलो कलर की होती है।
येलो कलर की। और अगर कॉपर को देखें, कॉपर इसकी जो शाइन होती है ये थोड़ी रेडिश होती है, यानी रेडिश शेड में होती है। तो जो सारे Metals होते हैं इनमें अपनी एक लस्टर होती है, एक शाइन होती है और अलग-अलग वे में ये शाइन करते हैं। जो थर्ड इसका फिज़िकल प्रॉपर्टी होती है वो होती है कि जो Metals होते हैं वो हार्ड होते हैं, हार्ड होते हैं। देखिए जो ज़्यादातर Metals होते हैं वो हार्ड होते हैं, लेकिन Metals की हार्डनेस इक्वल नहीं होती, वो इक्वली हार्ड नहीं होते। यानी अगर मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक सबकी बात करें उनकी हार्डनेस अलग-अलग होगी। अगर आप, आप आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम के कुछ पीसीज लेते हैं और अगर यानी कि आपने एल्यूमिनियम लिया, मैग्नीशियम लिया, कॉपर लिया, इनके कुछ पीसीज लिया, आप इन्हें ना नाइफ से, चाकू से काट करने की कोशिश करोगे तो आप देखोगे कि इनकी जो हार्डनेस है वो वेरी करती है, ठीक है ना, वेरी होती है, वेरीज करती है, इनकी वेरी होती है, यानी कि अलग-अलग होती है। अब इसमें से अगर हम बात करें आयरन की, आयरन यानी कि लोहा, कॉपर जो कि आपके घरों में तारों में यूज़ होता है, रेडिश शाइन होती है, कॉपर और एल्यूमिनियम, ये सारे थोड़े हार्ड होते हैं, थोड़े हार्ड होते हैं। हम इन्हें नाइफ से कट नहीं कर सकते, नाइफ से कट नहीं कर सकते। तो इसके अलावा क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग होते हैं, हार्ड होते हैं। इसके अलावा कुछ Metals ऐसे होते हैं जैसे कि lithium, L I, lithium, sodium, N A C से रिप्रेजेंट किया गया है सोडियम, ये जो होते हैं, और इसके अलावा पोटेशियम, ये जो होते हैं ये सॉफ्ट होते हैं, जिनकी बात कर रहे हैं ये सॉफ्ट होते हैं। सॉफ्ट होते हैं इसका मतलब ये है कि इनको ईज़िली कट कर सकते हैं नाइफ से, हम इन्हें नाइफ के थ्रू कट कर सकते हैं। तो ये डिफरेंस होता है इनमें, ठीक है। मेटल क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, और कुछ मेटल ऐसे होते हैं क्योंकि सारे सबकी हार्डनेस इक्वल नहीं होती, अलग-अलग हार्डनेस होती है। तो ये इसका थर्ड पॉइंट था। नेक्स्ट है फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट है कि जो Metals होते हैं उनके मेटलेबिलिटी होती है।
मेटाबिलिटी, मेटाबिलिटी मतलब कि ये जो Metals होते हैं उन्हें हम हैमर के थ्रू, हैमर यानी कि हथौड़े के थ्रू हैम कर सकते हैं, उनको बीट कर सकते हैं और जब उसे हैमिंग करते हैं, हैमिंग करके उन्हें एक पतली पतली शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, और ऐसा करने से ये ब्रेक भी नहीं होते, बिना टूटे हम इन्हें पतली पतली शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप कुछ पीसीस लोगे कुछ Metals की, आयरन के, कॉपर के, तो इनको आप क्या करते हैं, आप इन्हें स्ट्राइक करते हैं हैमिंग में, एक पर्टिकुलर प्रोसेस, एक पर्टिकुलर प्रोसेस होता है इनका जिसके थ्रू हम इन्हें शीट्स में हैमिंग करके कन्वर्ट कर सकते हैं। और एक थिन शीट हैमिंग बीट करके एक थिन शीट में बदलना, वो होती है कि ये एक प्रॉपर्टी होती है कि एक मेटल की वो प्रॉपर्टी जिसको हम बीट करके उसे शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं उसे कहते हैं मेटेबिलिटी, मेटल की एबिलिटी। तो एक पतली सी शीट, जैसे कि हम गोल्ड, गोल्ड की बात करें, गोल्ड और सिल्वर, ठीक है ना। अगर हम बात करें गोल्ड की, ये हमारे पास गोल्ड और सिल्वर की बात करें तो ये इन दोनों की मेटेबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इसको हम हैमिंग करके बहुत ही थिन से भी थिनर शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें एल्यूमिनियम की, एल्यूमिनियम और कॉपर की, इनकी भी मेटेबिलिटी अच्छी होती है। अब Metals का अलग अलग पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। गोल्ड और सिल्वर, सिल्वर का यूज़ ज्वेलरी बनाने के लिए किया जाता है, अलग अलग डिज़ाइंस बनाने के लिए किया जाता है। अगर हम गोल्ड को बीट करते हैं और उसको एक पतली सी थिन सी शीट में कन्वर्ट करते हैं तो इसकी जो थिनर लेयर होती है, यानी कि सबसे पतली लेयर जो गोल्ड की बन सकती है वो होती है zero point zero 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 two M M की। गोल्ड की जो सबसे पतली शीट बन सकती है वो इतनी बन सकती है। तो Metals के अंदर मेटेबिलिटी होती है। नेक्स्ट में डक्टिलिटी होती है। जो Metals होते हैं वो डक्टाइल होते हैं। डक्टाइल का मतलब क्या होता है कि ये मेटल की वो प्रॉपर्टी होती है जिसमें हम मेटल को स्ट्रेच करके यानी ड्रॉन करके एक पर थिन यानी पतली पतली वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको बोलते हैं डक्टिलिटी। जैसे कि सिल्वर और गोल्ड की बात करें।
अगर आप हंड्रेड मिलीग्राम सिल्वर यानी कि चांदी लेते हो, सिल्वर लेते हो, अगर आप इसे पतली पतली सी तार में कन्वर्ट करना चाहते हो तो हंड्रेड मिलीग्राम सिल्वर से आप टू हंड्रेड मीटर लॉन्ग वायर को बना सकते हो। हंड्रेड मिलीग्राम बहुत ही ज़्यादा कम है। और आप अगर आपके पास वन ग्राम गोल्ड है, यानी कि एक ग्राम गोल्ड है, इस एक ग्राम गोल्ड से आप टू किलोमीटर्स लंबी वायर बना सकते हो, यानी कि इनमें डक्टिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। इसके अलावा अगर बात करें कॉपर की और एल्यूमिनियम की, तो इन दोनों की डक्टिलिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इनका यूज़ हाउस होल्ड में किया जाता है, यानी कि हाउस होल्ड वायरिंग में किया जाता है। वायरिंग में जो आपके घरों की वायर्स होती हैं उसमें कॉपर एल्यूमिनियम की वायर्स होती हैं। तो ये क्या होता है, इसमें डक्टिलिटी होती है। नेक्स्ट है कि जो सिल्वर फॉइल आपने सुना हो, जो आप सिल्वर फॉइल, ये सिल्वर फॉइल क्या होती है? सिल्वर फॉइल जो आप फूड में, फूड पैकिंग में यूज़ करते हो, सिल्वर कलर की होती है, एल्यूमिनियम फॉइल उसे बोलते हैं। सिल्वर फॉइल तो फूड की डेकोरेशन के लिए यूज़ होती है, डेकोरेशन के लिए। आ, जो चांदी की फॉइल होती है इसे मिठाइयों के ऊपर लगाया तो सिल्वर से कलर की बन जाती हैं, तो वो सिल्वर फॉइल होते हैं जिसे फूड्स की डेकोरेशन के लिए यूज़ किया जाता है, स्वीट्स की डेकोरेशन पर्पस के लिए इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट होता है एल्यूमिनियम फॉइल। एल्यूमिनियम फॉइल क्या होती है, जो आप फूड की पैकिंग की पैकिंग के लिए इसका यूज़ किया जाता है। घरों में फूड पैकिंग के लिए जब आप लंच लेके जाते हो उसमें एल्यूमिनियम फॉइल्स का यूज़ किया जाता है। स्वीट डेकोरेशन के लिए सिल्वर फॉइल का यूज़ किया जाता है। तो ये इसका फिफ्थ पॉइंट था। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हम चलेंगे इसकी सिक्स्थ जो हमारे पास इसकी प्रॉपर्टी है वो ये है कि जो Metals होते हैं वो गुड कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के, हीट और इलेक्ट्रिसिटी के क्या होते हैं, गुड कंडक्टर होते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है कि Metals का आप जानते हो कि इन Metals में डोनेटिंग प्रॉपर्टी होती है, मेटल के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं वो डोनेटिंग प्रॉपर्टी रखते हैं। तो जो Metals होते हैं इसमें डोनेट करने की प्रॉपर्टी होती है।
अगर आप एक रोड लेते हो, ठीक है ना, एक एंड जो रोड का है वो हॉट वाटर में रखते हो तो आप ऑब्जर्व करोगे कि वो जो बैक वाला पार्ट होता है वो अपने आप गर्म हो जाता है, अपने आप ही गर्म हो जाए। इसका मतलब ये है कि वो गुड कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के। तो ये जो है ये हमारा रिप्रेजेंट करता है जो Metals की प्रॉपर्टीज़ को। अब एक और देख लीजिए इसमें कि जो जैसे कि हमारा लेड होता है, लेड ये भी मेटल है लेकिन ये पुअर कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। और अगर मरकरी, एच जी मरकरी, ये भी जो होती है पुअर कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। यानी कि जो कंडक्शन होती है उसकी, उसके थर्मल कंडक्टिविटी बोलते हैं। सिल्वर बहुत अच्छा कंडक्टर होता है, कॉपर एल्यूमिनियम भी बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, हाउस होल्ड वायरिंग में इनका यूज़ होता है, बर्तन बनाने में इसका यूज़ होता है। तो लेकिन जो लेड एक मेटल है लेकिन पुअर कंडक्टर होता है, मरकरी भी मेटल है लेकिन पुअर कंडक्टर होता है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। सेवन्थ पॉइंट है इसका कि Metals की डेंसिटी, मेटल की डेंसिटी। देखिए मेटल हार्ड होते हैं तो जो मेटल की डेंसिटी जो होती है वो हाई होती है, हाई डेंसिटी होती है इनकी। और जो जैसे कि मरकरी एक मेटल है लेकिन लिक्विड है, इसकी डेंसिटी होती है मरकरी की, एच जी एक मेटल है लेकिन लिक्विड फॉर्म में है, इसकी डेंसिटी 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है। तो और जो अगर हमारे पास स्मॉलर एटॉमिक मास लें तो उसमें किसी भी एलिमेंट का स्मॉलर एटॉमिक मास है और उसका ग्रेटर साइज़ होता है मेटल के एटम का, तो उसमें स्मॉलर होगी उसकी डेंसिटी। मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और टाइटेनियम जो होते हैं इनका जो यूज़ होता है, इनका यूज़ अलग अलग पर्पसेस के लिए किया जाता है। जो हमारे कंस्ट्रक्शन पर्पस होते हैं, जो हमारे लाइट Metals होते हैं, क्योंकि जो दो तीनों हैं मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और टाइटेनियम लाइट Metals हैं, तो इनका कंस्ट्रक्शन पर्पस के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो है इसके एट्थ पॉइंट है कि जो मेटल में हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है, high melting and boiling point. देखिए मेटल जो होते हैं हम जानते हैं कि वो हार्ड होते हैं, ज़्यादातर जो मेटल होते हैं उनका हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है। जो टंगस्टन होता है उसका बहुत ही ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है। टंगस्टन का अगर हम टंगस्टन की बात करें, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है three four one zero degree Celsius का होता है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट जो इसका है, नेक्स्ट पॉइंट है नाइन्थ पॉइंट, नाइन्थ पॉइंट कि जो Metals होते हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं। आप सारी चीज़ों से जान ही गए होंगे कि Metals जो होते हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, इसकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, high tensile strength. Next tenth, जो मेटल होते हैं वो सोनोरस होते हैं। सोनोरस मीन्स टू से कि एक साउंड प्रोड्यूस करना, Metals में साउंड प्रोड्यूस करने की प्रॉपर्टी होती है। जब ये मेटल किसी चीज़ से टकराता है तो क्योंकि इनका सरफेस हार्ड होता है, मेटल साउंड प्रोड्यूस करते हैं जब वो किसी ऑब्जेक्ट से टकराते हैं, तो यही प्रॉपर्टी को हम सोनोरस बोलते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि ज़्यादातर इसको स्कूल बेल्स, स्कूल की जो बेल्स होती हैं, ठीक है, जब वो कितनी साउंड प्रोड्यूस करती है वो कि सबको सुनाई देती है, तो उसमें सोनोरसिटी का पता लगता है कि मेटल जो होते हैं वो सोनोरस होते हैं। तो ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं Metals की। Thank you, thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.